दोस्तों हम अपने बालों और अपनी तौचा को खुबसूरत रखने के लिए क्या कुछ नहीं करते हैं अपने बालों को लंबा घना मजबूत करने के लिए अच्छे अच्छे शैंपू, कंडीशनर्स, हैरोयल्स, हैर स्पा, काफी जादा पैसे खर्च कर देते हैं अपनी तौचा को खुबसूरत और जवान रखने के लिए अच्छे अच्छे क्रीम्स, सेरम्स और फेशियल्स, महिंगे महिंगे फेशियल्स करवाते हैं इन फैक्ट कुछ थेरपीज भी लेते हैं मगर बास दफ़ा क्या होता है कि ये चीज़े वर्क नहीं करती हैं अब आप ये सोचो कि ये चीज़े वर्क क्यों नहीं करती हैं दोस्तों अगर आप कुछ अच्छा कंज्यूम नहीं कर रहे हो अगर आप अपने बालों को अपनी तौचा को अंदर से पोशन नहीं दे रहे हो तो चाहे आप बाहर से कितना भी अच्छा स्किन केर कितना भी अच्छा हैर केर कर लो कितने भी महगे महगे प्रोड़क्स यूज़ कर लो कुछ भी वर्क नहीं करने वाला है अंदर से सेहत मंद होना बहुत ज़ादा ज़रूरी है अंदर से अपनी तवचा को अपने बालो को ओवर ओल पूरे बॉड़ी को पोशन देना बहुत ज़ादा ज़रूरी है तो दोस्तों आज आपकी होस्ट माहिरा कुछ ऐसा आपके लिए लेकर आई है जो कि आपके बालो को और आपकी तवचा को अंदर से खुबसूरत बनाने के लिए बहुत ज़़ादा कारगर है यह एक ऐसी चीज है जिसको अगर आप कंजूम करते हैं अगर आप इसको खाते हैं तो आपके बाल हो जाएंगे बहुत ज़़ादा चमकदार लंबे घने और आपकी तवचा हो जाएगी बहुत जादा ग्लोइंग और आपके जो एज है एजिंग के स्पॉर्ट्स है रिंकल्स है जो भी ओवरॉल प्रॉब्लम है आपके तवचा में वो सारी दूर हो जाने वाली है तो दोस्तों चलिए देर ना करते वे इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं मैं हूँ आपकी होस्ट माहिरा वल्कम तु माई चानल व्यूरेटिवस भाई माहिरा तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं ऐलमंट्स के बारे में ऐलमंट्स किस तरीके से आपके बाल को आपके तवचा को फायदा पहुचाता है आज मैं वो सबस्क्राइब तुम कर सकते हैं यह भी आज मैं एस वीडियो में बताने वाली हूँ सबसे पहले हम बात कर लेते हैं एलमंट्स के लिए क्या करता है किस तरीके से आपके तवचा को फायदा पहुचाता है एलमंट्स आर रिच इन वाइतमिन ए अंटी ऑक्सिडन्ट इस ग कि वह जाहिए कि चमक लाता है किन को बहुत ज़ादा ग्लोईग बनाता है ये आपकि पहल्नीक फ्री करता है अगर कि के बिलेशिफ करने इलमेटरा करoir पर आपको Eleven यह रोजाना कर रहते हैं और यह और यह क्लोग आपको छोझाका है है दोस्तों तो अगर आपको अपनी तवचा को जवां रखना है काफी दिनों तक तो आज से ही elements का सेवन करना शुरू कर दीजिए कि elements आपके बालों के लिए क्या करता है elements are rich in magnesium and nutrients elements जो होता है वो आपके hair follicles को sufficient nutrients provide करता है जिससे आपके hair follicles से डान्रफ हट जाते हैं आपके scalp से और आपके जो बाल होते हैं वो हो जाते हैं बहुत ज़्यादा मजबूत और जो magnesium होता है वो hair growth को promote करता है दोस्तों elements जो होता है वो आपके hair strands को shiny बनाता है और आपके बाल हो जाते हैं बहुत जादा खूबसूरत बहुत जादा लंबे शाइनी और आपकी स्कैल्प भी नरिश रहती है जिससे कि आपको डांडरफ की प्रॉब्लम नहीं होती है डांडरफ की प्रॉब्लम आपको नहीं होगी आपको इची स्कैल्प नहीं होंगे आपके बाल ज्यूम कैसे करना है तो सबसे पहले मैं आपको बता दू कि मैं ये अलमंट्स कैलिफॉर्णिया अलमंट्स प्रिमियम कॉलिटी का यूज करती हूँ ये और ग्यानिक बॉक्स के साथ आता है जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर और इसको मैंने लिया है अमजॉन से इसका प्राइस है 799 और 500 ग्राम्स की प्रोडर कॉन्टिटी में ये मिलता है और ये इस बॉक्स में ही आता है दोस्तों वैसे तो आप कोई भी ऐलमंट्स यूज कर सकते हैं जरूरी नहीं है कि आपको यही ऐलमंट्स यूज करना है तो दोस्तों हमें सिर्फ पांच ऐलमंट्स लेने हैं और इन पांच ऐलमंट्स को हमें सोक कर लेना है थोड़े से पानी में हम इसको सोक कर लेन इस सुबह ये बदाम जो भीग चुके हैं, अब इनके हम छिलके उतार लेते हैं दोस्तों अब ये छिले हुए बदाम को हमें कुछ नहीं करना है, सिर्फ एम्टी स्टमक हमको इन्हें खा लेना है और अच्छी तरह से चबा कर हमको इन्हें खाना है और ये हमें रोज आना करना है दोस्तों इस तरीके से अगर आप अलमेंट्स को कंज्यूम करते हैं, अगर आप खाते हैं इस तरीके से तो आपको आपके बालों में आपकी तवचा में बहुत जादा फर्क देखने को मिलेगा तो दोस्तों अगर आप अपने आपको अंदर से पोशन देते हैं, अंदर से अच्छे अच्छे फ्रूट्स, अच्छे अच्छे नाट्स, अच्छे अच्छे चीजों का सेवन अगर आप करते हैं तो आपको बहुत जादा महंगे महंगे प्रोड़क्स और बहुत जादा अच्छे अच्छे ट्रीटमेंट्स की ज़रूरत बिल्कूल नहीं पड़ेगी, आपको कोई प्रॉब्लम आपके बालो और आपकी स्किन में नहीं होगी दोस्तों, तो दोस्तों I hope मेरा ये वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा हो, वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बला आइकन को हिट करिए और मुझे इंस्ट्रा टुटर पर फॉलो करना मन भूलिएगा दोस्तों, चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तिल देन बबाई!